PWD एसएसआर दो हज़ार बाईस तेईस, ये दो हज़ार बाईस तेईस के एसएसआर के मुताबिक हम काम कर रहे हैं। अभी नया एसएसआर नहीं आया है, इसलिए उसके ऊपर अभी कोई बात नहीं की जा सकती। लेकिन यहाँ पर देखेंगे आप कि 2024-25 के लिए क्वालिटी कंट्रोल टेस्टिंग के रेट आ चुके हैं। तो अभी जो भी ESTIMATE बन रहे हैं उसके अंदर क्वालिटी कंट्रोल टेस्टिंग के जो चार्जेस है वो ये इस एसएसआर के मुताबिक ही लिए जा रहे हैं। एसएसआर का एक छोटा सा पार्ट है ये क्वालिटी कंट्रोल का, उन्होंने अलग से पहले दे दिया है और उसके यहाँ पे रेट दे दिए है। हमारा जो पुराना एसएसआर है, यहाँ पर मैं पाँच सौ सत्तासी टाइप करता हूँ तो यहाँ पर ये वही चीज़ें हैं, लेकिन इसकी जो रेट है ये दो हज़ार बाईस तेईस के मुताबिक है और इसमें ये जो रेट है इसे थोड़ा सा देखो, यहाँ पे क्लिक करके जूम किया जा सकता है। अब जो भी रेट आ, अभी देखो ये एसएसआर है हमारा दो हज़ार बाईस तेईस का, ये दो हज़ार बाईस तेईस के हिसाब से क्वालिटी कंट्रोल के रेट है और अभी जो भी ESTIMATE बनेंगे वो इस एसएसआर के मुताबिक रहेंगे दो हज़ार चौबीस पच्चीस। अभी पूरा एसएसआर नहीं आया है, जैसे क्वालिटी कंट्रोल टेस्टिंग के मुताबिक ही चीज़ें आई है, इस तरीके से पूरा एसएसआर नहीं आया है। तो ये क्वालिटी कंट्रोल का जो हम इस ESTIMATE में काम करेंगे क्वालिटी कंट्रोल के रिलेशन से, तो हमें ये रेट लेना पड़ेगा। इस एसएसआर के मुताबिक हम रेट नहीं ले सकते। हम जो ESTIMATE बना रहे हैं वो ESTIMATE में आ जाते हैं हम इधर। ये देखिए, ये अभी जब भी काम शुरू करना होता है तो एक डॉटेड लाइन होती है। ये डॉटेड लाइन होना बहुत ज़रूरी है ताकि हम बार बार पे सेटअप ना करना पड़े। तो हमने देखो कल ये चार नंबर का आइटम कंप्लीट किया था और उसके बाद यहाँ पर देखिए चार नंबर का ये रेट एनालिसिस कंप्लीट है। आज हम ये मटेरियल की शीट देखेंगे। मटेरियल की शीट में काम करने से पहले सबसे पहले यहाँ पर डॉटेड लाइन होना चाहिए। तो मैं कंट्रोल पी प्रेस कर रहा हूँ कीबोर्ड से। कंट्रोल पी प्रेस करने के बाद देखो इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो ये एक डॉटेड लाइन आ गई है। अब जिस आइटम का मुझे यहाँ पर काम करना है तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि उस आइटम को मटेरियल लग रहा है या नहीं। तो देखो ये चार नंबर का जो मेरा आइटम है इसे ये तीन चीज़ें लग रही है। नंबर दो है, इसे कॉपी किया जा सकता है और आइटम नंबर तीन को भी कॉपी किया जा सकता है। तो कॉपी एक तो पूरा किया जा सकता है या फिर सिर्फ इतना भी किया जा सकता है। तो मैं सिर्फ इतना करता हूँ, देखो सिलेक्शन कॉपी करेंगे और यहाँ पे क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। उसके बाद ये सिलेक्शन छोड़ने के लिए कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करेंगे। यहाँ पर क्लिक करके ये फॉर्मेट है और यहाँ पे रो हाइट है, यहाँ पर मैं 40 टाइप करता हूँ, जिसकी वजह से इसकी साइज़ कम हो जाएगी। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच चीज़ें आती है मेज़रमेंट से, उसको लेकर आते हैं। यहाँ पर क्लिक करेंगे इक्वल, ये मेज़रमेंट शीट है, यहाँ पर क्लिक करके एंटर करेंगे। हमारा ये आइटम नंबर आ गया। देखो यहाँ क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इक्वल करना होता है, वहाँ पर मैं इक्वल कर देता हूँ, इक्वल, ये मेज़रमेंट है, यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देंगे। इक्वल करना है, मेज़रमेंट शीट यहाँ पर क्लिक करेंगे और एंटर कर देंगे। यहाँ क्लिक करना है, इक्वल करना है, मेज़रमेंट यहाँ पर क्लिक करेंगे, एंटर करेंगे, इक्वल मेज़रमेंट यहाँ पर क्लिक और इंटर। ये चीज़ें हमें मेज़रमेंट शीट से लानी होती है। अब मेरे पास देखिए ये रेडी है, ये रेडी है, ये दो की जोड़ी बनती है ना मेरी फैक्टर और क्वांटिटी की, तो ये एक दो तीन चार, यहाँ पे चार चीज़ें रेडी है, यहाँ भी रेडी है और ये भी। कोई भी कॉपी कर सकते हैं आप, कोई भी। समझो मैंने इसे कॉपी कर लिया, दोनों को कॉपी किया मैंने यहाँ पर, और बिल्कुल इसके सामने हमें ज़रूरत होती है। अभी देखिए ये फैक्टर है हमारा, ये डी के अंदर ये फैक्टर है सीमेंट का, यहाँ पर क्लिक करके उसे पेस्ट कर देना होता है और कीबोर्ड से एस्केप प्रेस कर देंगे तो ये सिलेक्शन यहाँ से छूट गया, हमने जो सिलेक्शन किया था। अब मैं यहाँ पर देखिए सीमेंट का फैक्टर है, यहाँ पे क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा, ये रेट एनालिसिस है, ये आइटम नंबर चार है और ये सीमेंट है और इसका ये फैक्टर है, इस पर क्लिक करके एंटर कर देंगे। ऐसा प्रॉब्लम आया है तो यहाँ पे डबल क्लिक कर देंगे। अब क्या करना है, ये देखिए यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे हम तो इसका नंबर है सी पंद्रह। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा और ये जो सी है नौ को पंद्रह यहाँ पे कर दूंगा मैं और इंटर कर दूंगा। जब मैं यहाँ डबल क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखो दोनों का सिलेक्शन हो रहा है, ये दोनों का यहाँ पर सिलेक्शन हो रहा है, इंटर करेंगे। इसका कैलकुलेशन कर लेना होता है कैलकुलेटर से बरोबर है या नहीं। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ फार्मूला भी दिखता है ये दोनों के ताल्लुक से। अब आपको जब दूसरा मटेरियल लिखना है, दूसरा मटेरियल के ताल्लुक से काम करना है, तो आप इधर से आप कॉपी नहीं करना, आप अब इधर से कॉपी नहीं करना, ये दोनों को सिलेक्शन करना, कॉपी, देखो ये सैंड है, इसका ये फैक्टर है, यहाँ पे क्लिक करके पेस्ट, उसके बाद इसके प्रेस करना जिससे सिलेक्शन छूट जाता है, यहाँ क्लिक करना, इक्वल रेट एनालिसिस, और ये देखो ये सैंड है, यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देना। जब यहाँ डबल क्लिक करेंगे आप तो इसका और इसका यहाँ पे कैलकुलेशन हो जाता है, इंटर कर देते हैं। अब अब आप इसे दोनों को भी सिलेक्ट कर सकते हो और इसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं, चाहे इसे करो चाहे इसे करो, कोई भी कर सकते हैं। देखो मैं इसे क्लिक कर रहा हूँ, सिलेक्ट करने के बाद कॉपी, यहाँ पे देखो क्रस मेटल है, ये फैक्टर है उसका, यहाँ पे क्लिक पेस्ट, सिलेक्शन छोड़ने के लिए एस्केप, यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, ये रेट एनालिसिस है हमारा, ये क्रस मेटल है और इंटर कर देंगे। इस तरीके से अगर प्रॉब्लम आए तो यहाँ पे डबल क्लिक कर देंगे। अगर इसे डबल क्लिक करेंगे तो देखो इसका और इसका कैलकुलेशन यहाँ पर आता है।
कैलकुलेटर से 100 परसेंट चेक कर लेना होता है, नहीं तो गलती होने के चांसेस हो सकते हैं। अब ये देखिए सीमेंट है मेरा, यहाँ पर आइटम नंबर तीन को भी यहाँ सीमेंट लग रहा है, आइटम नंबर चार को भी सीमेंट लग रहा है, तो इसकी टोटल क्वांटिटी यहाँ पर हम कर लेते हैं। यहाँ पर यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखो जहाँ से शुरुआत हो रही है वहाँ पे क्लिक करके ऐसा ड्रैग करूँगा और इंटर कर दूंगा। तो यहाँ पर ये चीज़ आ गई। इसे बोल्ड किया जा सकता है और इसे देखो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसका डेसिमल भी बढ़ाया जा सकता है। अब इसे यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे अगर आप तो यहाँ राउंड टू लगा सकते हैं। ये हमारी ये सीमेंट की क्वांटिटी है, यहाँ पर यहाँ सैंड की क्वांटिटी है हमारी, और यहाँ पे क्रस मेटल की क्वांटिटी है, और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये क्रस मेटल 40 mm की क्वांटिटी है और ये ओवर साइज की क्वांटिटी है। अब ये क्वांटिटी की टोटल कर लेते हैं। आप यहाँ कहीं भी नीचे क्लिक कर सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है यहीं क्लिक होना चाहिए। तो देखो ये क्वांटिटी के नीचे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे सम पे क्लिक किया। उसके बाद जहाँ से ये शुरू होता है यहाँ पे क्लिक करके ऐसा ड्रैग करना है थोड़ा नीचे तक, उसके बाद इंटर कर देना है। उसके बाद इस पर क्लिक करना है, इसे बोल्ड करेंगे, इसका देखो डेसिमल बढ़ा देते हैं। अगर आप यहाँ डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर काम कर सकते हैं और यहाँ भी काम कर सकते हैं। मैं इसके प्रेस करता हूँ तो देखो सिलेक्शन से बाहर हो गया हूँ मैं, और अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो मैं यहाँ काम कर सकता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, आर ओ you type करेंगे और ये राउंड पे डबल क्लिक करेंगे, आखिर में क्लिक करेंगे, कॉमा टू करके इसे क्लोज कर देंगे और इंटर कर देंगे, जिसकी वजह से देखो यहाँ पर ये चीज़ हो जाती है। उसके बाद यहाँ पर देखो ये बिल्कुल फैक्टर पे यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, इक्वल कर रहा हूँ और ये सीमेंट पे क्लिक करके इंटर कर रहा हूँ। उसके बाद मैं ये दोनों को ऐसा क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए, और ये दोनों को सिलेक्शन कर रहा हूँ मैं और यहाँ पे मर्ज कर रहा हूँ। ये दोनों को सिलेक्शन किया मैंने, कॉपी किया है ना, और ये दोनों को बरोबर ऐसा सिलेक्शन किया। कहाँ तक किया, जहाँ तक ये ज़रूरत है। देखो ये मेरी क्वांटिटी यहाँ पे आ रही है ना, फिर इसे पेस्ट कर देंगे तो देखो अब ये आ चुका है। अब क्या करेंगे, इसके प्रेस कर देंगे। अब देखो ये पे, ये पेज के बाहर जा रहा है, तो इधर इसकी थोड़ी सी ऐसी साइज कम कर सकते हैं हम, जिसकी वजह से देखो ये पेज के अंदर नहीं आया है फिर भी। तो क्या करेंगे, यहाँ पर पेज लेआउट है, इसे थोड़ा सा कम कर देंगे। बाद में हम और भी चीज़ें सीखने वाले हैं, दुरुस्त करेंगे। तो देखो अभी ये यहाँ पर थोड़ा सा इसे साइज बढ़ाई जा सकती है हमारी, ये पेज के अंदर रहना ज़रूरी है। तो अगर आप देखेंगे कि ये जो सीमेंट है अब तक तीन आइटम का हमने काम किया और दो को ही सीमेंट लगा है और उसकी टोटल क्वांटिटी इतनी आई है। उसके बाद देखो सैंड है तो ये एक, दो, तीनों आइटम को लगा है और उसकी टोटल क्वांटिटी इतनी आई है। और ये क्रस मेटल है और देखो ये तीनों आइटम में से दो को ही लगा है और उसकी टोटल क्वांटिटी ये है। इसे कैलकुलेटर से चेक कर लेना होता है। इसी तरीके से देखो ये क्रस मेटल 40 mm की क्वांटिटी है, ये ओवर साइज़ की क्वांटिटी है। रबल अभी हमें कुछ भी नहीं लगा इसलिए ज़ीरो है, मुरुम कुछ भी नहीं लगा इसलिए ज़ीरो है, और ब्रिक कुछ भी नहीं लगा इसलिए ज़ीरो है, और स्टील कुछ भी नहीं लगा इसलिए ज़ीरो है। बाकी की चीज़ें और भी हम इसमें सीखने वाले हैं। अभी आपको ये चीज़ याद रखना है कि ये जो सैंड है, मैं यहाँ पे कलर कर रहा हूँ, इसे Royalty लगती है, ये चीज़ याद रखना है आपने। उसके बाद ये ओवर साइज़ है, इसे Royalty लगती है। ये जो रबल है इसे Royalty लगती है। ये जो मुरुम है इसे Royalty लगती है। तो मैंने यहाँ कलर कर दिया समझने के लिए। अब किसको किसको नहीं लगती है ये देख लेते हैं। सीमेंट को Royalty नहीं लगती है, क्रस मेटल को Royalty बिल्कुल नहीं लगेगी, क्रस मेटल 40 mm को भी Royalty नहीं लगेगी। इसी तरीके से ब्रिक्स को भी Royalty नहीं लगेगी और स्टील को भी Royalty नहीं लगेगी। तो हमें किसको नहीं लगती वो याद नहीं रखना है, बल्कि किसे लगती है वो याद रखना है। वो भी याद रखना है बोलो तो देखकर। तो हमें सैंड को Royalty लगती है ये पता है, और यहाँ पर देखिए ओवर साइज को लगती है, रबल को लगती है और मुरुम को लगती है। अब ये कहाँ दिया हुआ है Royalty लगती है ऐसा, तो उसे देख लेते हैं। ये देखिए मेरे पास एसएसआर है, मैं यहाँ पर डबल क्लिक करके नाइन टाइप कर रहा हूँ, पेज नंबर नाइन। तो यहाँ पर पाँचवें नंबर का जो पॉइंट है, यहाँ पर मेरे सामने ये पाँच नंबर और छः नंबर दो पॉइंट आए हैं। तो यहाँ पर मुझे मालूम पड़ता है छः नंबर में कि क्रस मेटल को Royalty नहीं लगेगी, और यहाँ पर ये मालूम पड़ता है कि देखो सैंड की Royalty है और उसका ये आखिर वाला रेट लेना है हमें, ये रेट दिया हुआ है Royalty का। उसी तरीके से बी में मुझे ये पता चलता है ऑल अदर मिनरल्स, तो उसमें ये आखिर का रेट है दिया हुआ है Royalty का, तो ये मालूम पड़ता है। और फॉर ऑल अदर मिनरल्स के अंदर हमारी ये चीज़ें आती है, ये तीन चीज़ें। और भी चीज़ें आती है जैसे अर्थ वगैरह, रोड के काम में अर्थ होता है, है ना। मुरुम से मुराद हमारी हार्ड मुरुम सॉफ्ट मुरुम है। ये था हमारा जो हमने मटेरियल किया आइटम नंबर चार के लिए, और ये था हमारा Royalty के लिए, जो हमने आज सिर्फ इतनी ही बात सीखी कि सैंड की Royalty का रेट अलग है, ऑल अदर मिनरल का रेट अलग है। सैंड के लिए ये सैंड रहेगा और ऑल अदर मिनरल के लिए फ़िलहाल अभी इस ESTIMATE के मुताबिक तीन मटेरियल है हमारे पास इस ESTIMATE के मुताबिक। और इसी तरीके से मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ पाँच सौ सत्तासी टाइप करता हूँ। इसमें टेस्टिंग के दिए चीज़ें दी हुई है। अभी हमको सिर्फ इतना ही देखना है कि टेस्टिंग यहाँ दी हुई है और अभी अगर हमको ESTIMATE बनाना है तो ये रेट नहीं चलेगा, उसके लिए अलग से रेट आ चुके हैं, तो ये रेट लेना पड़ेगा। तो आज हमने जो चीज़ देखी वो मटेरियल की चीज़ देखी, कल बाकी की चीज़ें हम देखने वाले हैं। अब आप मुझसे कोई सवाल पूछना चाहे तो पूछ सकते हैं।